आई पील सट्टेबाजी मामले में अर्वास खान को सैटेड़े एंटी एक्स्टोर्शन सेल में पेश होना पड़ा और आपकी जॉनकारी के लिए बता दें कि पूश्टाश के दोरान उन्होंने पिछले पांच साल से सट्टेबाजी में शामिल होने की बाद भी कुबूल कर ली है ये भी बताया गया है कि वो पिछले कुश सालों में सट्टेबाजी में करीब 3 करोड रुपए हाड चुके हैं और जब उन्होंने बुकी को पैसे देने से मना कर दिया तो ऐसे में अर्वास को धमकिया मिलने लगी और तो और पैसों की वसूली के लिए मलाइका के पास भी फोन आने लगे थे इसके अलावा कुछ और भी पॉइंट्स हैं जिसकी वज़ास से अर्वास अपनी बर्बादी के खुद जम्मेदार है तो चलिए आज आज आपको बताते हैं कि ऐसे वो क्या मामले हैं जिसकी वज़ास से अर्वास खान आज इस कगार पर पहुँच चुके हैं जैसे कि अर्वास को सटे की लत ने पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया पैसे बनाने के चक्कर में वो पैसे हारते चले गए और इस बात को लेकर सलमान ने भी काफी ज़्यादा नराज के जोताई थी जानकारी के लिए बता दे कि अर्वास ने अपने बयान में बताया कि दिवाली वाले दिन सल्मान पर वो हाथ उठाने वाले थे, लेकिन अचानक से उनकी मां आ गई जिसके चल देव उन्होंने अपना हाथ रोक लिया। इसके लावा, अरबास ने एर 1996 में फिल्म दरार से अपने बॉलिवुड करियर के शुरुवात की थी। इसके बाद वो कुछ फिल्मों में सल्मान खान के साथ तो नजर आये, लेकिन वो इतने सक्सेस्फुल बड़े परदे पर नहीं हो पाए। अरबास ने इसके लावा कई मल्टी स्टारर फिल्मों में भी काम किया, लेकिन उनका करियर कुछ खास जम नहीं पाया। फिर साल 2004 में आई हिट फिल्म हलचल के बाद उनका करियर धलान पर आ गया। इसके लावा अगर हम अरबास के डाउन फॉल की बात करें तो उनकी पत्नी का तलाग भी उनकी इसी लट के चलते हुआ। जी हाँ, अरबास ने सक्टा लगाने के बात करते हुए बताया कि पैसे ना चुकाने पर लोग मलाइका को फोन करके परिशान करते थे। जिसके चलते उनके घर में रोज जखड़े शुरू हो गए। और यही वज़ा थी कि मलाइका ने अरबास से तलाग भी लिया। शादी के 20 साल बाद करीब साल 2017 में इन दोनों ने तलाग लिया और अलग हो गए। जिसके चलते मलाइका ने रिष्टा खतम करने के साथ साथ 10 करोड रुपे की अलिमनी मनी भी मांगी। जो कि अरबास को देने पड़ी और यह अरबास का एक और डाउन फॉल था। नेक्स नाइलाइ नूस्रूम के रपोर्ट।